Welcome back to civil structure tech Guruji YouTube channel. आज 15 नवंबर को RattanIndia power लिमिटेड, जो कि penny stocks है, बिलो रुपीज़ टेन, इसने 52 वीक हाई बनाई है, जो कि नौ रुपये तिरासी पैसे है। इसकी दिन की लो है आज की 9.3 पर ओनली। यदि आप बावन हफ्ते का देखें तो उससे आप अंदाज लगा सकते हैं कि शेयर में कितना अपने 52 वीक लो से ऊपर गया है, जो कि पिछले साल ये दो रुपये बिरासी पैसे चल रही थी, जो कि आज इसने नौ रुपया तिरासी पैसे बनाया है। तो कम से कम ये पाँच गुना वृद्धि अपने 52 वीक लो जो इसी साल का है उससे हुआ है। आगे हम इसमें चर्चा करेंगे बहुत सारी चीज़ों का। तो penny stocks जनरली वो होते हैं जिसकी वैल्यू लेस देन 50 होती है, और penny stock परचेज करने के पहले अपने के खुद का रिसर्च होनी चाहिए। आप कंपनी के सारे प्रोफाइल देखे, सारे बायोडाटा देखे, यदि आपको लग रहा है कि penny stocks आगे जा कर के ये Multibagger होने वाली है, तो इसमें जब भी गिरावट आए आप इसमें थोड़ी बहुत इन्वेस्ट कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने अपने वीडियो में चैनल पर छः महीना पहले मैंने सजोन एनर्जी की बात की थी, तो वहाँ से ये तीन गुना हो चुकी है। तो इस तरह penny stocks ड्राइव करने के पहले बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना है। तो एक penny stock स्टॉक्स जो मैंने ट्रैक की है वह है आपकी रतन पावर लिमिटेड। इसमें कई सारे न्यूज है, कंपनी तो लॉस में गई, फिर भी इसमें जो है बल्क वॉल्यूम में करोड़ों में शेयर की खरीदारी हो रही है और लगातार कई दिनों से अपर कैप में बंद हो रहा है। इसकी आज की अगर वॉल्यूम देखें तो पाँच करोड़ पचास लाख तैंतीस हज़ार सड़सठ इसकी अभी आपके ग्यारह बज के इक्कीस मिनट पर इसकी वॉल्यूम है। और इसकी जो एवरेज ट्रेडेड एवरेज है आज की नौ रुपये इकहत्तर पैसे होती है, जो कि total numbers of shares into जो उनका रेट होता है उसे मल्टीप्लाई करके फिर इसे आपको डिवाइड कर देते हैं पाँच करोड़ पचास लाख शेयर से, तो एवरेज इसकी वॉल्यूम आएगी नौ रुपये इकहत्तर पैसा जो आज की जो एनएसई ने दिया है। हम इस वीडियो में कई चीज़ों की चर्चा करेंगे, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेंगे। यदि आप नए चैनल में नए हैं तो अपने subscription button and red subscribe button please डाल दें, ताकि आने वाला सभी इंपॉर्टेंट आपको डेटा आपको मिलते रहे। I am engineer Hari for civil structure tech Guru YouTube channel. Last twenty year से मैं खुद ही एक इन्वेस्टर हूँ, मेरे कई सारे स्टॉक्स में होल्डिंग्स हैं, तो मैं सभी स्टॉक का ट्रेड करता हूँ। जब भी मुझे कोई शेयर अच्छा लगता है तो मैं चाहता हूँ कि अपने शेयर धारकों को बताए, अपने पब्लिक को बताए।
आज की प्राइस नौ रुपये चौहत्तर पैसे हो रही है three point nine five percent पर। इसकी इस मूविंग एवरेज देखें तो सोलह है और बेरिस में जीरो आ रही है। अगर वॉल्यूम की बात करें, डिलीवरी की बात करें तो कल का जो है मान लिया कि पिछला जो ट्रेडिंग थी, कल तो स्टॉक मार्केट बंद थी, तो यस्टरडे का फोर्टीन पॉइंट सिक्स करोड़ की इसकी वॉल्यूम थी। डिलीवरी forty six point zero eight percent है, जो कि छः करोड़ बहत्तर लाख शेयर को डिलीवरी लिया गया। अगर वीकली को मान के चले तो ट्वेल्व पॉइंट सिक्स करोड़ है, जो काफ़ी वॉल्यूम है इसकी, और पाँच पॉइंट सिक्स करोड़ लोगों ने डिलीवरी ली। एक महीना का देखें तो नाइन पॉइंट फाइव एट करोड़ की है और एवरेज जो डिलीवरी है इसकी forty six point six one crore है। तो कहने का अर्थ है कि बिल्कुल सट्टाबाजी नहीं हो रही, लोग इसमें जो भी वॉल्यूम है, आज की पाँच करोड़ की अगर इसमें वॉल्यूम है तो लोग लगभग अढ़ाई करोड़ शेयर का वॉल्यूम लेंगे पिछला हिसाब किताब से। अगर की हाईलाइट्स को देखें जो कि इंपॉर्टेंट डेटा है बिफोर इन्वेस्टिंग एनी स्टॉक्स, तो इसकी जो अर्निंग प्राइस पर शेयर है ये माइनस एट पॉइंट फोर परसेंट है ईयर टू ईयर, जो पी है नेगेटिव में है माइनस टू पॉइंट फोर जीरो, इसकी price book value minus one point two में है, नेगेटिव आ रही है। मार्केट कैप fifty two thirty five crore की है। अगर सेक्टर का पी की बात करें पावर सेक्टर में तो पैंतीस पॉइंट फोर है, जहां पर इसकी नेगेटिव पी है, और बुक वैल्यू भी इसको नेगेटिव में आ रही है माइनस एट पॉइंट फोर जीरो, और फेस वैल्यू टेन है और बेटा वैल्यू इसकी जीरो पॉइंट फोर वन है। बट अगर आप ये थोड़ी सी अपडेट नहीं है, बट इसकी बेटा वैल्यू आज मोर देन वन होगी, क्योंकि काफ़ी वोलेटाइल हो चुकी है स्टॉक्स, क्योंकि ये अच्छा खासा रिटर्न देते हुए बहुत ऊपर की ओर जा रही है। हम अगर हम शॉर्ट एनालिसिस की बात करें कि जिसमें आपका स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी और थ्रेट की बात होती है, तो स्ट्रेंथ सिक्स है, वीकनेस टेन है, अपॉर्चुनिटी थ्री है और थ्रेट टू है। स्ट्रेंथ, क्योंकि स्ट्रेंथ में पावर सेक्टर में गवर्नमेंट की जोड़ है, अच्छा खासा बजट एलोकेशन है पावर सेक्टर को बढ़ोतरी देने के लिए, क्योंकि इंडस्ट्री तभी ग्रोथ करेगी जब पावर आपके पास होगा, गवर्नमेंट के पास होंगे। तो पावर परचेज में जो कि इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ रही है, लोगों को जो है लाइफ स्टाइल भी बढ़ रही है, अच्छे हो रहे हैं, तो पावर में आगे उन्नति होने की चांसेस है। वीकनेस यही है कि उनके जो है कई बार हड़ताल हो जाते हैं, कई बार कोयले के रेट बढ़ गए, कई सामान के रेट बढ़ गए, कई बार डिस्प्यूट हो गए जहाँ पर वो पावर सप्लाई कर रहे हैं जिस कंपनी को, जिस लोकल डेवलपमेंट अथॉरिटी को, तो वहाँ से आपको थोड़ी वीकनेस हो सकती है। मशीन ब्रेक डाउन हो गए, तो ये सब कुछ रिस्क है पावर सेक्टर में। उसके बाद अपॉर्चुनिटी भी है, कभी कभी पावर से गवर्नमेंट भी अप, अपना कर देते हैं कि नहीं इतना ही रुपये में पर यूनिट बेचना है, तो भी रिस्ट्रिक्शन हो जाती है। अपॉर्चुनिटी भी है, क्योंकि इसलिए अपॉर्चुनिटी मैं बता रहा हूँ थ्री है, क्योंकि इसके जो सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर हुए हैं इसके रिसेंटली और पिछले साल भी ऑर्डर हुए हैं, जो कि महाराष्ट्र लोकल डेवलपमेंट अथॉरिटी से काफ़ी झगड़े चल रहे थे। इसकी एग्रीमेंट के हिसाब से वो पैसे नहीं दे रहे थे, बहुत सारे बकाया करीब छः सौ करोड़ रुपए के बकाया थी उस पर, उसे छत्तीस सौ छत्तीस अगर गवर्नमेंट के ऊपर भी बहुत सारे बकाया थी, ये पैसे ठीक से इसको पेमेंट नहीं कर रहे थे।
बीच में दाम बहुत बढ़ गए थे, तो वो ये अपने पैसे उनको देना है, कॉम्पनसेट करना है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि पैसे दीजिए, तो लगभग 600 करोड़ रुपया इसको महाराष्ट्र गवर्नमेंट से मिली है और इस क्वार्टर में 200 करोड़ रुपये लगभग मिली है, 290 के आसपास। और भविष्य में अगर इस तरह से अच्छा अगर सपोर्ट रहा तो गवर्नमेंट का, लोकल अथॉरिटी की, तो इसको जो भी नेट जो आप देख रहे हैं नेटवर्थ, वो पॉजिटिव में बदलने की उम्मीद है। इसी उम्मीद पर करोड़ों के शेयर की खरीदारी हो रही है, मेरा मानना है। फिर छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट में भी, जबकि अब महाराष्ट्र गवर्नमेंट से पैसे बहुत सारे मिल गए हैं, पेनल्टी जो भी मैंने थी वो सब माफ़ करके बहुत सारे पैसे मिले सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर एग्रीमेंट के हिसाब से। तो ऐसे छत्तीसगढ़ से भी डिस्प्यूट चल रहा है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट से, तो वहाँ भी इनको उस जो कोर्ट का जो डिसीजन है, जो रेगुलेटरी अथॉरिटी का डिसीजन है, उसमें इनको फ़ायदा होने वाला है। तो इस तरह ये काफ़ी जो है कर्जे जो लिए हुए हैं पब्लिक से या जो कि बैंक से, तो कर्जे अगर वो सधाएंगे, कर्जे को अगर मीटअप करेंगे, इसने बहुत इसने कई सौ करोड़ रुपये इसने अभी कुछ दिन पहले ही सेटल किया है बैंक को प्रिंसिपल और इंटरेस्ट सहित, और भी बहुत सारे कर्जे हैं, बहुत सारे शेयर प्लेज है जो घाटे में जा रही है कंपनी ये। तो अगर इसे राहत उसको मिलने की उम्मीद है, तो इसी उम्मीद में ये शेयर चल रहा है। और अगर एक दिन का अगर हम मान ले तो एक दिन में आज का है 4.8 परसेंट, एक हफ्ते में 34.5 परसेंट रिटर्न है सब। वन मंथ में 43.4 परसेंट, तीन महीने में देखें तो हंड्रेड दुगनी हो चुकी है, छः महीना में तीन गुनी हो चुकी है, एक साल में 132 परसेंट है, दो साल में 143 परसेंट है। एनुअल अगर हम क्वार्टर की बात करें तो आपका सितंबर 22 में माइनस पाँच सौ अठारह करोड़ की घाटा थी, जो कि वो घाटा बढ़ करके इस क्वार्टर में आपको माइनस छः सौ तैंतीस करोड़ हो गई है। और घाटा जो है धीरे धीरे ये नीचे बढ़ती जा रही है इसकी, क्योंकि काफ़ी लॉस हो रही थी पावर सप्लाई में। तो अभी इसकी उम्मीद है कि जो सुप्रीम कोर्ट से जो ऑर्डर मिले हैं इसके, तो अगर ये ऑर्डर में बहुत सारे पैसे भी इसको मिले हैं पिछले क्वार्टर में, और भी बहुत सारे पैसे मिलने बाकी हैं, सब इंस्टॉलमेंट में देगा गवर्नमेंट इसको, महाराष्ट्र गवर्नमेंट, छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट, कई डिस्प्यूट लगे हुए हैं। तो उम्मीद है कि ये सब होने के बाद में इन्हें ज़रूर कंपनी को राहत मिलेगी। आज जो माइनस आपको दिखाई पड़ रहा है, ये कुछ दिन में प्लस आने की चांसेस है, बट टाइम लगेगा इस पर। अगर अर्निंग प्राइस पर शेयर की बात करें तो भी नेगेटिव है, जो कि सितंबर 22 में माइनस नाइन सिक्स थी, जून 2023 में माइनस वन पॉइंट जीरो टू थी, और सितंबर जो हाल फिलहाल में जो इसके रिजल्ट आया है उसके according to minus one point one eight है इसकी earning price per share. Earning price per share means per share इसकी कितनी अर्निंग हो रही है, तो माइनस वन पॉइंट वन एट में है। ये सारे जो माइनस में देख रहे हैं ये इसीलिए है कि इसके पास काफ़ी कर्जे हैं, बैंक से भी काफ़ी इंटरेस्ट में चला जाता है पैसा, और जो कि जो पावर सप्लाई करते हैं वहाँ से इनको पैसे सही ढंग से नहीं मिल रहे थे, कम पैसे मिल रहे थे, वो गवर्नमेंट कॉम्पनसेट नहीं कर रही थी एग्रीमेंट के हिसाब से।
तो नेचुरली जब पैसे जब इसके पास आएंगे नहीं तो नेगेटिव में ही सब कुछ होगा। अब चूँकि सुप्रीम कोर्ट से इसको राहत मिली है और पेमेंट आ रहे हैं, तो उम्मीद है कि इसकी भविष्य में प्रॉफिट होंगे तो सारी चीज़ें अच्छी होने वाली है। अलावा अगर देखेंगे शेयर होल्डिंग में तो शेयर होल्डिंग इसका पब्लिक में है 48.24%, प्रमोटर 44.06%, एफ आई भी है, म्यूचुअल फंड भी लिए हुए हैं। This is the electric utility company. अगर बेटा वैल्यू की बात करें तो एक महीने में जो है 1.49 है, तीन महीने में 0.92, एक साल की 0.41 और तीन साल की 0.31। बेटा वैल्यू वो वैल्यू होती है कि स्टॉक कितना वोलेटाइल है, हम बेटा वैल्यू से अंदाज लगाते हैं। चूँकि एक महीने के अंदर ये जो रिजल्ट आई है, जो पैसे मिले हैं गवर्नमेंट से, इसको महाराष्ट्र गवर्नमेंट से सुप्रीम कोर्ट ने आदेश के अनुसार, तो इसके शेयर में काफ़ी परचेज बढ़ गई है, काफ़ी अपर कैप में बंद हो रही, बंद हो रही है। तो एक महीने में अगर मैंने कोई शेयर दुगना तिगुना हो जाते हैं तो उसकी बेटा वैल्यू बढ़ जाती है। तो अगर एक से ऊपर है तो हम शेयर कहते हैं वोलेटाइल है, तो इसमें थोड़ी सावधानी से पैसे लगाने पड़ते हैं और आपको देखना है कि कहीं पैसे फंसे नहीं और सट्टाबाजी में हम नहीं जाए। सट्टाबाजी के कारण बढ़ रही है कि एक्चुअल कंपनी में कुछ अच्छे न्यूज़ इसके कारण बढ़ रही है, ये आपको अंदाज़ लगाना है। तो जैसे आप देखें कि एक महीने के अंदर चालीस परसेंट बढ़ गई और छः महीने के अंदर दुगनी हो गई, तो नेचुरली इसकी बेटा वैल्यू जो है ये ऊपर की बेटा वैल्यू इसकी बढ़ेगी। इस कारण से इसकी बेटा वैल्यू जो है 1.49 अभी आ रही है, राइट। रतन पावर इंडिया ने अपने वार्षिक रिपोर्ट में, जो कि एक नवंबर को इसने घोषणा की थी, उसमें लिखा है कि company is continue to demonstrate strong financial performance in the future. Company ने टोटल इनकम आठ सौ इक्यानवे करोड़ हुई थी एफ आई हाफ ईयरली में, जो कि पिछले साल की हाफ ईयरली 722 करोड़ रुपए थी। अमरावती प्लांट जो है among the best performing plant in the Maharashtra according to availability of the reports. तो अमरावती प्लांट जो कि बहुत बेस्ट परफॉर्मेंस इसकी कर रही है। उसके अलावा इसने दूसरे प्लांट, प्लांट को भी जो है रिनोवेशन और ओवरहॉलिंग जो होती है प्लांट को एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए, तो वो भी इन्होंने कंप्लीट किया है। उसके बाद जो रेगुलेटरी अथॉरिटी द्वारा जो सुप्रीम कोर्ट और रेगुलेटरी अथॉरिटी द्वारा जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट को बोली थी कि तीन, तीन सौ छिहत्तर पॉइंट फाइव वन करोड़ उनको मिले हैं, जो कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश से, एन सी एल टी के आदेश से केस जीत चुके हैं। तो उस केस में जो भी गवर्नमेंट पर बकाया था, जो कि डिस्प्यूट चल रही थी, वो उसने पैसे मिले हैं और भी इस क्वार्टर में मिलने की उम्मीद है। तो पैसे मिला करके इसने अभी तक जो है कि छत्तीस सौ इकहत्तर करोड़ रुपया प्रिंसिपल पर इंटरेस्ट तीन जनवरी बीस तक इसने बैंकों पर जो बैंकों का जो कर्ज है उसमें अपने दिया है इसने।
इसके बाद जो है current stand alone net worth company की जो है 2628 करोड़ की है। अगर इसको फाइनेंशियल परफॉर्मेंस में देखें हम लोग तो 2020 2021 से देखें तो चार साल में ये कंपनी की जो है आपकी काफ़ी वेरिएशन आई है, जो कि एफ आई फाइनेंशियल ईयर 2021 में 97 करोड़ थी profit after tax.
If you see the financial performance in the latest quarter.
2021 से देखें काफ़ी वेरिएशन आई है, जो कि एफ आई फाइनेंशियल ईयर 2021 में 97 करोड़ थी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 2022 में 348 करोड़, 2023 में 323 करोड़, जो घट करके आपकी 125 करोड़ हुई 2023 में। और अभी हाफ ईयरली में जो रिजल्ट निकले है उसमें मात्र 20 करोड़ रुपया इसकी रह गई है। तो इसके जो नेट प्रॉफिट में लगातार कमी आ रही है, उसकी ईबी डाटा देखें तो अभी कम हो रही है, और प्लस टोटल रेवेन्यू देखें तो रेवेन्यू भी थोड़ा सा इसमें पिछले क्वार्टर के हिसाब से, पिछले हाफ ईयरली हिसाब से इसमें बढ़ोतरी आई है। ये सब इसी कारण हुई है कि चूँकि इनको पैसे जो है मेन उनको जो पावर जनरेशन में जो खर्चे होते हैं, जो लोकल अथॉरिटी की जो परचेज एग्रीमेंट है उसमें कई सारे टर्म्स है और उसके अकॉर्डिंग इनको पैसे मिलने थे, बट वो लोकल अथॉरिटी दे नहीं रही थी। रेगुलेटरी अपडेट्स में रतन पावर इंडिया ने कहा है कि महाराष्ट्र इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन ने जो कि कोयले का जो अदर सोर्स से जो कोयले आते हैं उसको निर्धारण करने के लिए एक वो बनाई है, फॉर्मूला बनाई है। उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार जो जहां वो सप्लाई करते हैं महाराष्ट्र में लोकल अथॉरिटी को, उस जजमेंट के अकॉर्डिंग जो कि नवंबर पिछले साल आई थी, उसके अकॉर्डिंग उनको आठ सौ छिहत्तर पॉइंट एट फोर करोड़ ये मिल चुके हैं और करंट क्वार्टर में दो सौ इकसठ पॉइंट एट फोर करोड़ उनको मिले हैं RattanIndia power को। तो ऐसे में जो और भी बकाया जो पैसे है रेगुलेटरी अथॉरिटी या सुप्रीम कोर्ट के जो आदेश के हिसाब से उनको पैसे जो बकाया है उनको आने वाले हैं। तो जब पैसे आएंगे तो उनको डेफिनेटली ये पेमेंट करेंगे बैंक को, और डेफिनेटली जब पैसे आएंगे तो घाटे में भी कमी होगी और इसका नेटवर्थ में वृद्धि होगी, जो कि नेगेटिव जा रही है। Earning price per shares, net profit लगातार घटते हुए जा रही है, तो नेचुरली उम्मीद है कि इसमें उनको बहुत रिलैक्स मिलेगा।
उसके अलावा छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट से भी इनकी डिस्प्यूट चल रहे हैं, जैसे महाराष्ट्र गवर्नमेंट से हो रही थी लोकल डेवलपमेंट अथॉरिटी से, पावर के जो पैसे हैं, कॉम्पनसेशन है, जो खर्चे होते हैं कोयले पर और अदर थिंग पर, उनको डिफरेंस को देना था उन्हें, तो इसके कारण उनका चल रहा है डिस्प्यूट, छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट से भी चल रहा है। तो उम्मीद है ये भी रिजॉल्व हो जाएगी जल्दी से, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ही कहा है और महाराष्ट्र जो इलेक्ट्रिसिटी डेवलपमेंट अथॉरिटी है, रेगुलेटरी अथॉरिटी, उसने भी प्राइस तय कर दी है। तो उसके अकॉर्डिंग ये छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट भी वो केस में ज़रूर रतन पावर इंडिया को उसमें मदद मिलेगी अपने कंपनसेशन लेने के लिए। तो जब पैसे उनके पास डेफिनेटली वो आएंगे और कंपनी की जो है आपकी जो प्रोफाइल है वो ज़रूर इम्प्रूव करेगी। टुडे बारह बज के छप्पन मिनट पर rupees nine point seven six percent पर उनचालीस पैसे बढ़कर four point one six percent ऊपर की ओर है। पाँच परसेंट अपर कैप पर इसकी नौ रुपये तिरासी पैसे बनती है। तो उम्मीद है कुछ रह गया होगा तो अपने कमेंट्स में बताएं। यदि वीडियो में जानकारी दी गई आपको अच्छी लग रही होगी तो अपने लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर डालते ताकि आने वाला सभी वीडियो मिलते रहे। I am engineer Hari, thank you very much.
I request you to like and subscribe my channel and watch full video.